नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एनएचएम बिहार द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए एडमिट कार्ड वेबसाइट पर रिलीज़ कर दिए गए। आप सभी लोग अपने अपने एडमिट कार्ड आप लोग यहाँ पर डाउनलोड कर लें। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे एग्ज़ाम के बारे में भी इंफॉर्मेशन दे दी गई कि कितनी शिफ्टों में एग्ज़ाम यहाँ पे होगा, कितनी डेट्स पे ये एग्ज़ाम यहाँ पे आयोजित आपका यहाँ पे कराया जाएगा। तो सारी जानकारी इस वीडियो में यहाँ पे कवर कर लेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पे समय व्यर्थ नहीं करते, सीधे से बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों, एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए लिंक यहाँ पे एक्टिवेट कर दी गई, लिखा भी हुआ है admit card against advertisement number zero six slash twenty twenty one और यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों, सिंपल सा ये इंटरफेस यहाँ पे ओपन होगा और इसमें आपको आपका एप्लीकेशन नंबर इसमें आपको यहाँ पे दर्ज करना है, जो भी आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ है, तो दोनों जानकारी इसमें आपको यहाँ पे प्रोवाइड करानी है। और यहाँ पे लिखा हुआ है I am not a robot, तो यहाँ पे इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर आप लोगों को लॉगिन का ये जो बटन आपको यहाँ पे दिया जा रहा, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे और आपका एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं एग्ज़ाम की डेट यहाँ पे क्या रहेगी, कितनी शिफ्टों में ये एग्ज़ाम यहाँ पे आयोजित कराया जाएगा, तो ये जानकारी भी आप लोग यहाँ पे प्राप्त कर लें। तो दोस्तों इसके लिए आप सभी लोगों को वेबसाइट पे एक नोटिस आपको यहाँ पे दिया गया, एक नोटिफिकेशन यहाँ पे आया हुआ है, तो उसको मैं आपको यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ। तो बिल्कुल आप सब लोग देख सकते हैं एनएचएम बिहार जो स्टेट हेल्थ सोसाइटी है बिहार एनएचएम के अंतर्गत, यहाँ पे इनके द्वारा आवश्यक सूचना आपको दी जा रही और विज्ञापन संख्या आपको यहाँ पे दे दी गई। इसमें लिखा हुआ है राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार पटना के विज्ञापन क्रमांक कितना के अंतर्गत विज्ञप्ति certificate in community health for GNM या फिर Bsc Nursing के अभ्यर्थियों का ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड दिनांक तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस को पटना जिला के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर तीन पालियों में आयोजित किया जाएगा। तो एग्ज़ाम के डेट आप सभी लोग देख चुके होंगे। तेरह अगस्त 2021 को पटना के अलग-अलग सेंटर्स पे आप लोगों का ऑनलाइन रिटन एग्ज़ाम है और तीन अलग-अलग शिफ्टों में ये परीक्षा आपकी आयोजित कराई जाएगी। तो जो भी आपके यहाँ पे एडमिट कार्ड पे शिफ्ट है तो उसी पे आपको उपस्थित होना है। लिखा हुआ है इस हेतु प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड दिनांक 7 अगस्त 2021 से ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर एवं प्रिंट व्यवहार में लाया जा सकता है। तो अपलोड यहाँ पे कर दिए गए एडमिट कार्ड 7 अगस्त 2021 से ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकाल के रख सकते हैं। अब दोस्तों देखिए अगली जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके एडमिट कार्ड को लेकर है। SELF DECLARATION आपको यहाँ पे फिल करना है, तो उसके बारे में जानकारी दी जा रही। प्रवेश पत्र के साथ अभ्यर्थियों के लिए SELF DECLARATION एवं SELF DECLARATION एक का प्रपत्र भी उपलब्ध कराना जाएगा, जिसे अभ्यर्थियों को भरकर परीक्षा केंद्र पर जमा करना होगा।
उक्त दोनों प्रपत्रों को जमा करने के बाद ही परीक्षा केंद्र में जाने की अनुमति दी जाएगी। तो SELF DECLARATION जो है आपको फिल करना होगा और दोनों प्रपत्र जो है आप लोगों के सबमिट होंगे। जैसे आप लोग यहाँ पे सबमिट कर देंगे, एग्ज़ाम आपका यहाँ पे सबमिट हो जाएगा, तब आपको परीक्षा केंद्र को यहाँ से सबमिट करने जाने की अनुमति आपको यहाँ पे दी जाएगी। तो दोस्तों ये आपके एडमिट कार्ड पे नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से आपको ये SELF DECLARATION मिलेगा। इसमें आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करानी है कि सारे आप लोगों के इंस्ट्रक्शंस आपने जितनी भी नोटिस है वेबसाइट पर आप लोगों ने यहाँ पर रीड कर लिए एग्ज़ाम से रिलेटेड। और अगर आपको इनमें से कोई ना कोई एक सिम्टम है पिछले एक हफ्ते के अंतर्गत, जैसे कि दोस्तों आपको फीवर है और या फिर आपको गले में दिक्कत है, कफ है, बॉडी एक है, तो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देनी होगी। सही का निशान आप लोग यहाँ पे लगाएंगे जो बॉक्स आपको यहाँ पे दिया जा रहा, और आपको इनमें से कोई भी सिम्टम नहीं है, कोई भी लक्षण आपके यहाँ पे नहीं है, तो आप लोग इसको यहाँ पे खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ पे घोषणा कर रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन वाले किसी भी पेशेंट के आप लोग यहाँ पे कांटेक्ट में नहीं थे और ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी जा रही। और दोस्तों इसके साथ आप सभी लोग यहाँ पे इस चीज़ की भी यहाँ पे घोषणा कर रहे हैं, SELF DECLARATION आप लोग यहाँ पे कर रहे हैं कि आप लोग यहाँ पे क्वारंटाइन में भी नहीं थे। और इसके बाद जो अगला इंस्ट्रक्शन है लिखा हुआ है एस एच एस बी, तो स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार के अंतर्गत जितनी भी एडवाइजरीज हैं गवर्नमेंट ऑफ बिहार के अंतर्गत, आप सभी लोग यहाँ पे इसको फॉलो कर रहे हैं, अवेयर हैं आप सभी लोग यहाँ पे, आप सभी लोग यहाँ पे जो है साक्षर हैं इस चीज़ को लेकर। और जितने भी आपके यहाँ पे नॉर्म्स हैं, जितने भी नियम हैं सोशल डिस्टेंसिंग का, सैनिटाइजेशन का, एग्ज़ाम सेंटर पे आप लोग यहाँ पे फॉलो करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए पाँचवें नंबर का ये जो पॉइंट है आप लोगों को बोला जा रहा है सारी जानकारी आप लोग जो प्रोवाइड करा रहे हैं बिल्कुल सही है। और अगर आप लोग कोई इन्फॉर्मेशन छुपाते हैं, कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन से रिलेटेड कोई भी जानकारी अगर आप लोग यहाँ पे छु-, अ, छुपा रहे हैं तो आपको लीगल यहाँ पे जो है यहाँ पे आप पे कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए आप लोगों को आपका नाम इस पर आपको यहाँ पे लिखना है जो भी एडमिट कार्ड पे दर्ज है। फिर इसके बाद आपको अपना रोल नंबर, आपका डेट ऑफ एग्ज़ाम और आपका एग्ज़ाम का सेंटर का नाम और आपका सिग्नेचर, तो ये जानकारी आप लोगों को SELF DECLARATION में भरनी होगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए SELF DECLARATION 2 भी है, तो आरोग्य सेतु ऐप अगर आप लोग यहाँ पे आपके मोबाइल में है तो ये इन्फॉर्मेशन उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे फिल करनी है। तो दोस्तों SELF DECLARATION ये आपको यहाँ पे फिल करके ले जाना होगा। और दोस्तों एडमिट कार्ड के साथ कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे लेकर जानी है, क्या-क्या चीज़ें आपको एग्ज़ाम हॉल में एंटर करते समय आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, तो ये जानकारी भी देख लें। तो दोस्तों इस एडमिट कार्ड के साथ यहाँ पे कुछ आपको नियम फॉलो करने हैं। जैसे सेकंड नंबर का पॉइंट है, candidate must bring their own mask, तो मास्क आपको यहाँ पे लेकर जाना है। ग्लव्स, पर्सनल सैनिटाइज़र जो कि 50 एम एल का यहाँ पे रहेगा, पानी की बोतल अगर आप लोग यहाँ पे लेकर जाना चाहते हैं तो ट्रांसपेरेंट वाली जो यहाँ पे वाटर बॉटल रहती है तो वो आप लोग यहाँ पे लेकर जाएंगे। एक सिंपल पेन आपको यहाँ पे लेकर जाना है और एडमिट कार्ड के साथ साथ आप लोगों को कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लेकर जाने होंगे, जैसे कि आपका ओरिजिनल आईडी प्रूफ। तो जो भी आपका ओरिजिनल आईडी प्रूफ है, आधार कार्ड हुआ, आपका पैन कार्ड हुआ, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हुआ, आपका वोटर आईडी हुआ, तो इनमें से कोई भी एक जानकारी आप लोग ओरिजिनल फॉर्म में आप लोग यहाँ पे लेकर जाएंगे। आपका एडमिट कार्ड से आपके ओरिजिनल आईडी का नाम आपका यहाँ पे चेक किया जाएगा, वेरीफाई आपको यहाँ पे किया जाएगा। और इसके अलावा कोई और अदर आइटम जो है यहाँ पे अलाउ नहीं है एग्ज़ाम में, सिर्फ ये जानकारी ही साफ आपको यहाँ पे लेकर जानी है। तो बिल्कुल समझ चुके होंगे, एडमिट कार्ड आपको यहाँ पे लेकर जाना है, साथ साथ आप लोगों को ओरिजिनल आईडी आपको यहाँ पे लेकर जानी है, आपका Aadhaar, PAN card, voter card, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, जो भी आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है, कोई भी जानकारी आप लोग यहाँ पे ओरिजिनल फॉर्म में लेकर जाएंगे। मास्क आपको यहाँ पे लगा कर जाना होगा, सोशल डिस्टेंसिंग आपको यहाँ पे फॉलो करनी है। ग्लव्स का भी बोला गया है तो ग्लव्स आप लोग यहाँ पे कैरी करके ले जाएं, किसी किसी सेंटर पे अलाउ यहाँ पे नहीं करते हैं, स्ट्रिक्ट रहते हैं, तो आप लोगों को सारी चीज़ों का बंदोबस्त पहले से करना है। पर्सनल सैनिटाइज़र भी आप लोग यहाँ पे लेकर जाएं, एक छोटी जो यहाँ पे बॉटल जो रहती है पर्सनल सैनिटाइज़र की पचास एम एल की, आप लोग इसको यहाँ पे कैरी करके ज़रूर ले जाएं। तो सारी चीज़ें आपको जो है लेकर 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 जानी है और SELF DECLARATION भी आपको लेकर जाना है। और एंट्री के समय आपको सोशल डिस्टेंसिंग आपको यहाँ पे फॉलो करनी है सेंटर पे जब कभी भी आप लोग एंटर होंगे। और आपका टेम्परेचर जो है थर्मो गन से आपका यहाँ पे चेक किया जाएगा और जब आप लोग यहाँ पे सही पाए जाएंगे तब आप लोगों को आगे अप्रूव कर दिया जाएगा, आप लोग एग्ज़ाम दे पाएंगे। और दोस्तों आप लोगों को एडमिट कार्ड में अपना फ़ोटोग्राफ भी आपको यहाँ पे पेस्ट करना है, सिर्फ फ़ोटोग्राफ ही आप लोग जो है अपने एडमिट कार्ड पे घर से पेस्ट करके आप लोग ले जाएं। तो दो कॉलम आपको यहाँ पे दिए गए आपके एडमिट कार्ड पे ऊपर की तरफ फ़ोटो आपको दोनों में आपको पेस्ट करनी होगी, घर से आप लोग अपनी फ़ोटो चिपका के ले जाएं। तो पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की, उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोग को मिल गया होगा। लाइक कर दें इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब कर लें। कोई और इन्फॉर्मेशन अगर वेबसाइट पे आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन जानकारी जरूर दूंगा। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें, आगे की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.